नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel में। दोस्तों, जब हमारी इस तरह की भारी साड़ियाँ कट जाती हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम होती है और पहनने में भी थोड़ी दिक्कत आती है। तो पल्लू की साइड से कट जाए तो ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे देखिए, ये बॉर्डर के पास से कट गई है, इस तरह से फट जाती है। कई बार हम लोग पहनते हैं, पिनअप करते हैं या फिर खिंचाव की वजह से कहीं से ये खिंच जाती है तो पिन लगाई हुई होती है और खिंच जाती है तो वहाँ से ये कट जाती है। जब भी आपको कहीं शादी विवाह पार्टी में जाना हो और आपकी साड़ी कटी हुई तो आप उसको फटाफट में कैसे रिपेयर करेंगे, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप उसको फटाफट में रिपेयर करके पहन सकते हैं कि वो बिल्कुल आपकी फटी हुई भी नहीं दिखेगी और आप उसे आसानी से पहन सकते हैं और उसे आप चाहे जितनी बार भी आप उसको सही भी कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी कि जो हमारे पास जो टेप होती है, सेलो टेप, उससे आज हम इसको ठीक करेंगे। सेलो टेप से क्या होता है कि एक बार हम इसको ठीक कर लेते हैं, पहन सकते हैं और फिर जब हम ड्राई क्लीन के लिए जाते हैं तो वो वहाँ से हट जाती है, तो फिर आपको वहाँ पे सेलो टेप लगानी होती है। मैं यहाँ पे सेलो टेप लगाने के बाद में इस पे वर्क करने वाली हूँ, क्योंकि वर्क कर देने के बाद में सेलो टेप भी नहीं हटेगी और आपका जो वर्क है वो भी सही से हो जाएगा। नीचे आप कपड़ा लगा करके भी ऊपर वर्क कर सकते हैं और सेलो टेप लगा करके भी वो जो वर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये रेड कलर की आप देख सकते हो, अब मेरी साड़ी की मैचिंग की है बिल्कुल। तो जितनी साड़ी कटी हुई थी उसके अकॉर्डिंग सेलो टेप कट कर लिया और उल्टे पे साड़ी को उल्टा करके इस तरह से चिपका देते हैं। अब चिपका दिया इसको, ये जो ओपन थी वो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑफ हो गई है, ठीक है ना। अब आपको ये ऊपर से थोड़े हल्का हल्का दिख रहा है क्योंकि यहाँ से ये लगता है कि कटी हुई है, इस तरह से पता चलता है। तो मैं क्या करूँगी, ये जो एक बूंटी है, ब्लाउज है, ये ब्लाउज का जो बगल का हिस्सा होता है वहाँ से इसका जो वर्क की जो बूंटी है उसको हम धीरे धीरे खोल लेते हैं। तो उस पर हम एक बूंटी बना लेंगे, बहुत ही आसानी से बूंटी भी बन जाएगी और हमारा जो कटा फटा हिस्सा है वो भी ऑफ हो जाएगा। तो आपको थोड़ा ध्यान देख करके खोलना है क्योंकि ब्लाउज वर्क का है, हेवी ब्लाउज है, आपका ब्लाउज कहीं से भी कैंची लगने से कटे नहीं, इस बात का ध्यान रखते हुए आपको बहुत ही सावधानी से इसके जो मोती है, इसकी जो ये देखिए ये मैंने सारा वर्क यहाँ पे उतार लिया है और इसको भी धागा निकाल करके साफ़ कर देते हैं कि यहाँ से पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ से हमने कुछ खोला था क्या। तो ये मैंने इसको सही कर दिया है। अब ये जो निकला है इसे हम एक बूंटी प्रिपेयर कर लेंगे यहाँ पे।
तो सबसे पहले हम एक मोती सुई में धागा लेंगे और यहाँ पे एक मोती लगाएंगे। ये देखिए, सिंगल धागे से आपको इसको तैयार करना है। धागा अंदर डाल, मोती अंदर डाल करके ऐसे इसको लॉक कर देंगे। इसी तरह से इसके चारों ओर छोटे-छोटे मोती जो हमने खोल करके रखे हैं, वो चीड़ है, ये मोती नहीं है, तो वो चीड़ इसके चारों तरफ लगा लेते हैं। और उसके बाद में हम लगा देंगे बुलिन, जो कि हमने खोली है, अभी एक बूंटी खोली थी तो उसी की बुलिन और वही मोती हम यहाँ पे चिपका देते हैं। तो इस तरह से ये बूंटी नीचे वाली बूंटियों के जैसी यहाँ पे तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हो मैंने बूंटी को तैयार कर लिया है और साड़ी बिल्कुल नॉर्मल लग रही है, पता ही नहीं चल रहा है कि ये यहाँ से कटी हुई थी। तो लीजिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे सेलो टेप यूज किया नीचे, आप यहाँ पे पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हो। सेलो टेप क्या था कि एकदम सेम कलर की थी तो इसलिए थोड़ा आ, पता नहीं चलता है, किसी को दिखता भी नहीं है और कलर से कलर जो है मैचिंग हो जाती है। और पेपर पेस्टिंग होता है वो थोड़ा वाइट वाइट कलर नज़र आता है, तो इसलिए मैंने ऊपर की साइड थी तो मैंने नहीं यूज किया। आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग का भी यूज कर सकते हैं। ज़्यादा बड़ी कटी हुई हो तो आप दो से तीन बूंटियाँ भी बना सकते हैं वहाँ पे, और जो पत्ती की डिज़ाइंस है वो भी यहाँ पे बना सकते हो। कोई भी डिज़ाइंस जो आपको अच्छी लगे उसको आपको खोलना है कि कहीं साइड में हो वो डिज़ाइन, तो ब्लाउज़ की साइड में हो तो भी आप उसको खोल करके यूज़ कर सकते हैं। साड़ी की स्टार्टिंग में हो तो उसको भी आप खोल करके उस बुंटी को वहाँ पे बना सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी साड़ी को तैयार करें। जब भी कट फट जाए तो हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करें, शेयर करें। Thank you.